Hello guys, welcome to Learning Skill. I am Jyoti Sikka and today we will discuss customer service functions. Means ग्राहक सेवा के कार्य, ग्राहक को जो सेवाएँ प्रदान की जाती हैं उसके क्या-क्या कार्य होते हैं। And, uh, sale associate services to customer, मतलब जो सेल एसोसिएट्स हैं, जो सेल्समैन भी बोलते हैं जिनको हम, वो कस्टमर को क्या-क्या सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। So let's start. Today's agenda. Today's agenda means what we are going to discuss in this video. First we will discuss customer services, ग्राहक सेवाएं, मतलब क्या मीनिंग है कस्टमर सर्विसेज से, हम क्या समझते हैं। Then we will discuss customer service functions, मतलब कस्टमर सर्विसेज में क्या-क्या फंक्शंस होते हैं, क्या-क्या कार्य आते हैं। Customer service functions. Customer service functions means a sale associate deals with customer. जो सेल एसोसिएट है किसी भी रिटेल स्टोर पर, वो कस्टमर्स के साथ डील करता है, उनके साथ सेल परचेज, जो सेल का कार्य है वो करता है। He also solve their problems quickly. अगर कस्टमर्स को कोई प्रॉब्लम आती है तो वो उनको सोल्व करता है। He provide different type of services to customer. और इसके अलावा वो डिफरेंट टाइप की सर्विसेज भी प्रोवाइड करता है, सेवाएँ भी प्रदान करता है। जैसे होम डिलीवरी, अगर रिटेल स्टोर की पॉलिसी है तो वो होम डिलीवरी देता है, पैकिंग, गिफ्ट पैकिंग, रैपिंग या पेमेंट की फैसिलिटीज़, जैसे कैसे पेमेंट करनी है, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, या इसके सा-, इसके साथ साथ ट्रायल्स, कितने ट्रायल्स ले सकते हैं, एंड उनको सजेशंस देना, एडवाइजेस देना, जो भी प्रोडक्ट से रिलेटेड इंफॉर्मेशन है वो सब बताना, तो ये सब कस्टमर सर्विसेज में आता है। तो कस्टमर सर्विसेज में आई थिंक आपको मीनिंग क्लियर हो गया है। जैसे एक रिटेलर बनाया है मैंने यहाँ पर और बहुत सारे कस्टमर हैं डिफरेंट टाइप्स के, उन सबको जो रिटेलर है वो डील करेगा। कस्टमर सर्विस फंक्शंस इंक्लूड, मतलब कस्टमर सर्विसेज में क्या-क्या फंक्शंस इंक्लूड होते हैं। Number one is customer support, मतलब कस्टमर को सपोर्ट देना। Then pre sale, pre sale मतलब सेल से पहले क्या-क्या, उसको फैसिलिटीज प्रोवाइड की जाएँगी, इंफॉर्मेशन दी जाएँगी। देन मार्केटिंग, मतलब मार्केटिंग करना, how to promote the sale, different type of products को ज़्यादा से ज़्यादा बेचना, सेल्स करना, टेक्निकल सपोर्ट, अगर कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स बेच रहे हैं जिसमें टेक्निकल नॉलेज भी चाहिए, जैसे मोबाइल है, कंप्यूटर है, तो उनके लिए वो टेक्निकल सपोर्ट भी करते हैं। सोशल मीडिया कस्टमर सर्विसेज, अगर कस्टमर्स को सोशल मीडिया पर कुछ इन्फॉर्मेशन देनी है तो वहाँ पर भी प्रोवाइड करते हैं।
कस्टमर सपोर्ट, सबसे पहला जो फंक्शन है इसका वो है customer support. Sale associate interacts with potential customers. Potential customer होते हैं जो कि सच में कुछ खरीदारी करने के लिए आते हैं, जो इच्छुक होते हैं खरीदारी करने के, उन्हें हम बोलते हैं पोटेंशियल कस्टमर्स। जैसे टाइप ऑफ कस्टमर हम पिछली वीडियो में पढ़ चुके हैं कि टाइप ऑफ कस्टमर क्या होते हैं। जैसे कुछ कस्टमर खरीदना नहीं चाहते हैं, वो विंडो शॉपिंग करते हैं, कुछ सच में खरीदना चाहते हैं। तो ऐसे कस्टमर्स जो खरीदना चाहते हैं उनके साथ, कस्टमर्स के साथ डील करना सेल एसोसिएट का पहला कार्य है कि वो कैसे डील करता है। Answer their questions related to products and services. अगर कस्टमर कोई क्वेश्चंस पूछते हैं प्रोडक्ट से रिलेटेड, या अगर आप कोई सर्विस प्रोवाइड करते हो तो जैसे सॉफ्टवेयर्स, कई लोग सॉफ्टवेयर सेल करते हैं या और भी जो भी सर्विसेज वो प्रोवाइड करते हैं, तो वो सर्विस से रिलेटेड अपनी इंफॉर्मेशन कस्टमर को देते हैं। Suggest information about other products and services. इसके अलावा वो दूसरे प्रोडक्ट्स और सर्विसेज के बारे में भी उनको इंफॉर्मेशन देते हैं। uh, जैसे कंप्यूटर कोई खरीदने जाए तो साथ में यूएसबी के बारे में या ब्लूटूथ के बारे में या स्पीकर्स के बारे में जो भी वो नॉलेज उनको प्रोवाइड कर सकते हैं वो प्रोवाइड करते हैं। Next is pre sale. Pre sale means providing necessary information to customer regarding the product. मतलब सेल से पहले जो कस्टमर आपकी शॉप पर आया है आप उसको पूरी इंफॉर्मेशन देंगे कि क्या-क्या प्रोडक्ट के अंदर क्वालिटीज़ हैं, किस तरह से यूज़ करना चाहिए, क्या-क्या प्रिकॉशंस लेने हैं जो नहीं करने चाहिए, एंड जो भी कस्टमर के माइंड में क्वेश्चन आ रहे हैं उन सबको रिटेलर जो है, जो सेल्समैन है, उनको सोल्व करेगा। Marketing. <clears throat> Marketing is done by responding to the customer effectively. Marketing का मतलब है कि कस्टमर को रिस्पॉन्ड करना इफेक्टिव मैनर में, कि कस्टमर जो है वो प्रोडक्ट को खरीदे और ज़्यादा से ज़्यादा आपकी सेल बढ़े। मार्केटिंग के लिए एक बहुत ही कॉमन सा सेंटेंस भी है कि मार्केटिंग का मतलब ये भी है कि प्रोडक्ट जो कस्टमर को चाहिए वो भी सेल करें एंड जो कस्टमर को नहीं चाहिए, अगर आप एक अच्छी मार्केटिंग जानते हैं तो आप प्रोडक्ट, वो प्रोडक्ट भी कस्टमर को सेल कर सकते हैं। जैसे कि अगर कस्टमर शर्ट लेने आया है, पैंट खरीदने का उसका कोई मन नहीं था, बट स्टिल आपने उसको इस तरह से मार्केटिंग करी कि वो पैंट भी खरीद के ले गया। रिप्लाइंग टू मेल्स, मेल्स अगर कस्टमर आपसे मेल पे कुछ पूछते हैं, मेल लिखकर, तो आपको उनको रिप्लाई करना चाहिए। टेली मार्केटिंग का मतलब होता है फ़ोन पर अगर कस्टमर की कोई क्वेरीज हैं तो आप उनको आंसर दें।
Proper management of marketing campaigns, marketing को जो प्रॉपर मैनेजमेंट करना, एडवर्टीजमेंट यू कैन से कि एडवर्टीजमेंट करना, कंडक्ट सर्वे एंड पोलिंग, इस तरह से। सर्वे फॉर्म्स होते हैं जो कि कस्टमर से फिल कराए जाते हैं। आप अगर कभी किसी मॉल पे या शॉप पे बड़े स्टोर्स में जाओ तो वहाँ पर सर्वे फॉर्म्स होते हैं, इवन रेस्टोरेंट्स में होते हैं कि आपसे फॉर्म फिल कराए जाते हैं कि आपकी लाइक्स पूछी जाएंगी, आपकी उस रेस्टोरेंट के बारे में क्या-क्या थिंकिंग है, क्या अच्छा लगा, कुछ भी। ये सर्वे फॉर्म्स होते हैं जो कि कस्टमर की रिव्यू जानने के लिए किए जाते हैं। ये सब मार्केटिंग में आते हैं। इन सब का मेन उद्देश्य how to promote the sale, sale को बढ़ाना है। सेल्स फाइनल जो उसका काम है वो सेल करना ही है। सेल दो तरीके से की जा सकती है, फिजिकली भी और ई सेलिंग भी। Sale include physical as well as e e selling. Physical selling का मतलब है कि आप ऐसे जैसे देखिए सामने आपको शॉप दिख रही है, आप एक शॉप बनाकर बैठ जाओ, मॉल बना लो या बड़ा रिटेल स्टोर, या आप रोड साइड अगर आप प्रोडक्ट्स को रख कर बैठ रहे हो, वो भी फिजिकल सेल में ही आता है। इसके अलावा ई सेलिंग, ई सेलिंग का मतलब है आप किसी वेबसाइट पर अपने प्रोडक्ट डाल दो, जैसे अमेजोन है, फ्लिपकार्ट है, या जो भी डिफरेंट टाइप ऑफ जो भी वेबसाइट्स होती हैं ग्रोसरीज के लिए, या whatever hundred types of products, hundred type of you can see कि आज तो बहुत सारे वेबसाइट्स हैं जिन पर आप अपने प्रोडक्ट्स को डालकर सेल, सेल कर सकते हो, वो सब ई सेलिंग में आते हैं। टेक्निकल सपोर्ट, टेक्निकल सपोर्ट मतलब आप अपने कस्टमर को टेक्निकल सपोर्ट भी दे सकते हैं। Customer require and want different technical support services. Depend करता है कि आपका बिजनेस कैसा है। अगर आपके बिजनेस में टेक्निकल सपोर्ट की ज़रूरत है तो आपको अपने कस्टमर को वो टेक्निकल सपोर्ट प्रोवाइड करनी चाहिए। जैसे डेटा वेरिफिकेशन है, एड्रेस अपडेट करना है, एप्लीकेशन सपोर्ट करना है, प्रॉब्लम रेजोल्यूशन है। तो अगर कुछ मतलब प्रॉब्लम आ रही है तो आप कस्टमर को डेटा फीड करने में या डेटा हैंडल करने में आप उनकी हेल्प करेंगे। Social media customer services. Social media customer services, it is a strategy of providing customer services through social media channels like Facebook and Twitter. Facebook पर और ट्विटर पर भी अगर आप नोट करें तो बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स होते हैं जो कि आपको फेसबुक पर उनकी एडवर्टीजमेंट्स दिख जाती हैं, ट्विटर पर दिख जाती हैं। तो वो भी एक मेथड है अपनी प्रोडक्ट को प्रमोट करने का, अपने प्रोडक्ट की एडवर्टीजमेंट को करने का। तो सोशल मीडिया में क्या होता है, आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ कनेक्ट हो सकते हो, अपनी ब्रांड के बारे में आप लोगों को बता सकते हो।
तो it is the best method, I think I should say it is the best method to sell your products in the modern life, because आज की डेट में आई थिंक मोस्टली सभी लोग सोशल मीडिया पर एक्टिव हैं। So thank you for watching my video. Please like, share and subscribe my channel and don't forget to press the bell icon. And if you feel any doubt, you can write in comment. Thank you.